आचार संहिता के बाद लगातार प्रशासन की तरफ से मॉनिटरिंग सेल बनाए गए हैं। अगर हम चंडीगढ़ प्रशासन की बात करें तो चंडीगढ़ में भी लगातार मीटिंग्स का दौर जारी है। किस तरह से अवेयर करना है, किस तरह से पॉलिटिकल पार्टीज और भी कई जो ऑर्गेनाइजेशन हैं उनके साथ भी मीटिंग की जा रही है। हमारे साथ चंडीगढ़ के डीसी विनय प्रताप जी हैं, उनसे बातचीत करते हैं। विनय सर, क्योंकि Code of Conduct लग चुका है, उसको लेकर किस तरह से हिदायतें दी गई हैं, Code of Conduct के जो भी दायरे होते हैं, इलेक्शन कमीशन की जो हिदायतें होती हैं, खासतौर चंडीगढ़ में, चंडीगढ़ में किस तरह की चीजें देखने को मिल रही हैं?
देखिए, जैसे ही निर्वाचन आयोग के द्वारा घोषणा की गई चुनावों की, तभी से आचार संहिता लग जाती है और आचार संहिता के लगने के बाद जो हमारी आचार संहिता से संबंधित बंदिशें हैं उन सभी का पालना करना होता है सभी को, चाहे वो राजनीतिक पार्टियां हैं या और भी उससे संबंधित ऑफिशियल मशीनरी है। उसको ध्यान में रखते हुए, क्योंकि हमारा चंडीगढ़ पार्लियामेंट्री कॉन्स्टिट्यूएंसी का जो पोलिंग डेट है वो एक जून को है और काउंटिंग चार जून को होनी है, उसको देखते हुए लगभग आगे ढाई महीने यहाँ पर model code of conduct enforce किया जाएगा और उसके तहत काफ़ी सारे दिशा निर्देश पॉलिटिकल पार्टीज को भी और ऑफिशियल मशीनरी को भी दी गई है। और मॉडल Code of Conduct से संबंधित किसी भी तरह की शिकायत देने के लिए लोगों को काफ़ी जरिया मुहैया कराए गए इलेक्शन कमीशन के द्वारा, जिसमें मुख्य तौर से एक फ़ोन पे ऐप है जिसका नाम है C vigil app, citizen vigil app, जिसमें आप किसी भी तरह की कंप्लेंट अगर मॉडल Code of Conduct से संबंधित आपके ध्यान में आती है तो आपकी उसकी फोटो या वीडियो खींच के उस स्थान पर भेजते हैं।
Okay okay
तो यहाँ आपकी लोकेशन के साथ इलेक्शन की जो टीम है जो इसको मॉनिटर करती है उसके पास सारी डिटेल्स आ जाती हैं और तुरंत एक फ्लाइंग स्क्वाड को डिस्पैच किया जाता है जिसको 30 मिनट का समय है वहां पहुंचकर और उस मॉडल Code of Conduct की वायलेशन जो कंप्लेंट में आती है उसको एग्जामिन करते हैं और फिर उसका वो निवारण करते हैं।
okay okay सर, कोई कंप्लेंट नंबर भी है ऐसा कुछ जिसको करके कॉल करके जो है वो, एक तो सी विजिल आपने बताया, कोई कंप्लेंट नंबर जो है लोगों जो है उस पर कॉल करके वो करे?
देखिए, इलेक्शन कमीशन के द्वारा 1950 एक, एक टोल फ्री नंबर है जिसपे कोई भी व्यक्ति फोन करके किसी भी तरह की सूचना अगर इन्फॉर्मेशन लेनी है या फिर किसी तरह की शिकायत है तो वो भी इस नंबर के माध्यम से दे सकता है। तो आपके माध्यम से भी सभी मैं नागरिकों से ये रिक्वेस्ट करूंगा, सभी वोटर से, कि वो 1950 या सी विजिल ऐप में किसी भी तरह की मॉडल Code of Conduct से संबंधित वायलेशन आती है तो उसको तुरंत सूचित करें। इलेक्शन मशीनरी सुनिश्चित करेगी कि 30 मिनट में वहां टीम पहुंचे और टोटल लगभग डेढ़ घंटे, जिसमें 100 मिनट का समय इलेक्शन कमीशन के द्वारा दिया गया है, उसी में उसका निवारण हो।
सर, वायलेशंस के साथ साथ लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशंस है, क्योंकि ट्राई सिटी का पार्ट है चंडीगढ़, पंजाब भी, हरियाणा भी, हिमाचल भी, कई जो स्टेट्स हैं साथ में लगते हैं, उसको लेकर किस तरह से कोऑर्डिनेशन की जा रही है चंडीगढ़ प्रशासन खासतौर पर?
देखिए, इसमें इलेक्शन कमीशन के द्वारा भी स्पष्ट हिदायतें हैं कि क्योंकि जहां इंटर स्टेट बॉर्डर्स के विषय हैं और चंडीगढ़ में तो इस तरह दोनों राज्यों की राजधानी होने की वजह से दोनों राज्यों का बॉर्डर भी लगता है, तो इसमें पंचकुला और एस एस नगर मोहाली के कंसर्न अथॉरिटीज़ के साथ हमारी लगातार मीटिंग्स हुई हैं, इसमें inter state inter district coordination की, और आगे भी हम उनके साथ कोऑर्डिनेशन करके चलेंगे। साथ साथ 18 जगह पर जो हमारे मुख्य इंटर स्टेट बॉर्डर पे रोड्स हैं, जहां पंजाब या हरियाणा से आती हैं, उस पर भी नाके लगाए गए हैं ताकि किसी भी तरह की कोई ऐसा कैश, लिकर या प्रेशियस मेटल या कोई फ्री भी ऐसा आए तो चुनाव में चंडीगढ़ के इलेक्शन को प्रभावित ना करे, इसलिए नाके लगाए गए हैं और वहां पर सीजर की प्रक्रिया को प्रारंभ कर दिया गया है।
डी साहब, जैसे आपने बताया कि लिक्वर की बात करें, ड्रग्स की, इस टाइम में काफी चीजें देखने को मिलती हैं, उसको लेकर निपटने के लिए एक्साइज डिपार्टमेंट आपका या फिर मोहाली का या पंजाब का, हरियाणा का, उनके साथ किस तरह से कोऑर्डिनेट किया जा रहा है?
देखिए, जैसा मैंने अभी बताया कि एक इंटर डिस्ट्रिक्ट कोऑर्डिनेशन कमिटीज बनी हुई हैं दोनों हमारे जो साथ लगते हुए जिले और आसपास के राज्यों से भी, जिसमें यहाँ के नोडल ऑफिसर्स के नंबर्स भी उनके साथ शेयर किए गए हैं ताकि तुरंत सूचना का आदान प्रदान हो और किसी भी तरह का इलीगल कैश, लिकर या कोई प्रेशियस मेटल या कोई फ्रीबी का मूवमेंट या ड्रग्स का मूवमेंट नजर आता है तो तुरंत इंटर डिस्ट्रिक्ट कोऑर्डिनेशन कमेटी के कंसर्न नोडल ऑफिसर्स को बताया जाए ताकि उस पर तुरंत सुचारू रूप से कार्रवाई कर पाए।
सर, पॉलिटिकल पार्टीज हों या बैंक्स हों, उनके साथ भी कुछ मीटिंग्स वगैरह की गई हैं आने वाले पिछले दिनों में?
देखिए, क्योंकि निर्वाचन आयोग का भी इसमें एक लक्ष्य रहता है कि जो भी कार्य करें हम उसमें टोटल ट्रांसपेरेंसी रखें और उसमें डिस्क्लोज करें जो जो कार्य गतिविधियां निर्वाचन आयोग के द्वारा की जा रही हैं। उसी के तहत सभी पॉलिटिकल पार्टीज से मल्टीपल राउंड्स ऑफ मीटिंग्स हुई हैं और विभिन्न स्तरों पे हुई हैं, चाहे वो मुख्य निर्वाचन आयोग अधिकारी हैं, चाहे वो मेरे स्तर पे है, चाहे वो नीचे एसडीएम या एआरओ स्तर पे हैं, उनकी लगातार मीटिंग्स चल रही हैं।
ओके।
और जिस दिन अभी इलेक्शन डिक्लेयर हुआ था उस दिन भी एक मीटिंग दोबारा से पॉलिटिकल पार्टीज के साथ की गई और उनको मॉडल Code of Conduct से संबंधित सभी जानकारियां दी गई हैं। साथ साथ उनके जहां कहीं कहीं डाउट्स हैं वो भी सभी इश्यूज और इंफॉर्मेशन उनसे डिस्क्लोज की गई हैं और उनको बताया गया है कि वो निर्वाचन की प्रक्रिया के दौरान इलेक्शन मशीनरी के साथ कभी भी किसी भी विषय को उठा सकते हैं और आगे भी चुनाव के दौरान ऐसी मल्टीपल मीटिंग्स की जाएंगी।
इसके साथ साथ सर, पोस्टर, फ्लैग, एक पॉलिटिकल पार्टी को आपने नोटिस भी जारी किया है, उसको लेकर किस तरह से मॉनिटरिंग की जा रही है?
देखिए, मॉडल Code of Conduct सभी पार्टियों पे समान है। इस तरह की एक विषय हमारे ध्यान में आया था जहां पर एक स्थान पर किसी तरह की नेम प्लेट्स लगाई जा रही थी पॉलिटिकल पार्टी के द्वारा, तो उनके स्टेट प्रेसिडेंट को नोटिस दिया गया है मॉडल Code of Conduct के तहत, और क्योंकि वो प्राइवेट मकानों पर लग रही थी तो उसमें स्पष्ट हिदायत है कि कोई भी किसी भी तरह की चुनाव की सामग्री किसी भी प्राइवेट स्थान पर वहां के मालिक या ऑक्यूपेंट की ही अनुमति के अनुसार लगेगी। उनसे अनुमति मांगी गई है, अगर अनुमति आएगी तो वो वहां रहेंगी, नहीं तो उनको तुरंत हटाया जाएगा।
डी साहब, एक चीज और देखने को मिली है कि जैसे जो पॉलिटिकली कैंडिडेट होते हैं वो अपने साथ दस दस बारह बारह बाउंसर्स लेके चलते हैं, गाड़ियों का काफिला चलता है, क्या उन चीजों पर भी ध्यान रखा जाएगा? उनको भी कुछ इस तरह की मीटिंग्स में चीजें उठाई जाएंगी?
देखिए, इसमें स्पष्ट हिदायतें हैं, अलग अलग समय पर अलग अलग गाड़ियों के लोकर लेकर इसमें रेस्ट्रिक्शंस भी हैं कि नॉमिनेशंस में कितनी गाड़ियां आ सकती हैं, किसी कॉन्वॉय में एक साथ पाँच से ज़्यादा गाड़ियां नहीं चल सकती हैं क्योंकि वो ट्रैफिक हजार्ड भी है और दूसरे लोगों को अभी सुविधा ना हो।
बिल्कुल। ओके, ठीक है, बिल्कुल,
साथ साथ इसमें जो भी गाड़ियां ली जाएंगी विद परमिशन ली जाएंगी और उसमें जहां तक किसी इस तरह की बात आती है कि इंटिमिडेशन या किसी के डराने या धमकाने की बात, तो उस पर सख्त से सख्त कार्रवाई की जाएगी और उस पर कानूनी एफआईआर दर्ज करके जो कानूनी प्रोसेस है उसको भी तुरंत अपनाया जाएगा।
ओके, बिल्कुल। तो बिल्कुल जैसे सीनियर ऑफिसर्स ने जानकारी दी है कि पूरी प्रोटोकॉल के हिसाब से एज पर लॉ पूरी चीजों को ध्यान में रखते हुए ये काम किया जा रहा है और Code of Conduct के बाद लगातार मीटिंग्स का दौर जारी है। लगातार खास तौर पर लॉ एंड ऑर्डर, क्योंकि ट्राई सिटी पंजाब और हरियाणा का भी पार्ट लगता है, बॉर्डर्स एरिया लगते हैं, उस पर भी खास तौर पर जैसे सर ने बताया कि लगातार मीटिंग्स दौरी, जो सीनियर ऑफिसर्स हैं दूसरे स्टेट्स के उनके साथ लगातार कोऑर्डिनेशन मीटिंग जारी है, पॉलिटिकल पार्टीज हैं, बैंक्स हैं, क्योंकि कितना पैसा आना है, कितना लगना है, ये सारी चीजों को लेकर पूरी मॉनिटरिंग की जा रही है। मॉनिटरिंग सेल इसमें बनाया गया है। सी विजिल का जैसे सर ने जिक्र किया, मॉनिटरिंग सेल जो इलेक्ट्रॉनिक चैनल्स हैं, प्रिंट मीडिया है, उन पर भी जो है वो पूरा मॉनिटरिंग की जा रही है। कोई फेक न्यूज तो नहीं है या कोई पेड न्यूज तो नहीं लग रही है, सारी चीजों को लेकर लगातार मॉनिटरिंग की जा रही है। चंडीगढ़ से कैमरामैन विनोद कुमार के साथ मनोज राठी, News18 Punjab.